परिचय का regulator एक चर प्रतीरोध की तरह काम करता है शुरूवाती स्थितियों में प्रतीरोध उच्च होता है और पंखे की गती कम होती है लेकिन जब regulator घुमाया जाता है तो इसका प्रतीरोध घटकर इसके नियुनुतम मान पर हो जाता है और इस प्रकार पंखे की गती उच्चतम हो जाती है इसका अर्थ है कि प्रती रोधक का घड़ता है तो विद्युद्धारा का मान बढ़ता है चात्रो, आज हम विद्युद्धारा के बारे में और अधिक पढ़ेंगे उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विद्युद्धारा को परिभाशित करना चालकों में विद्युद्धारा को समझना ओम का नियम परिभाशित करना प्रती रोधकता की गणना करना ओम के नियम की सीमाएं जानना विभिन्य पदार्थों की प्रतिरोधगता का निर्धारण करना प्रतिरोध की ताप निर्भरता का मुल्यांकन करना विद्युत उर्जा और शक्ती को परिभाशित करना प्रतिरोधगों के युग्म का मुल्यांकन करना सेल और इसके सैयोजनों को समझना किर्चाफ्ट नियम को बताना वीड स्टोन से तू, मीटर से तू और पोटेंशियो मीटर को परिभाशत करना विद्युद्धारा किसी प्रिष्ठी शेत्र फल से एक आंक समय में प्रवाहित होने वाले आवेश की दर को विद्युद्धारा कहते है मान लीजे, डेल्टा टी समय में कुल आवेश डेल्टा क्युद्धा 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 क दिशा में होता है। विद्युद्धारा की दिशा धनात्मक आवेशों के प्रवाह की दिशा में ली जाती है। उच्छ विभाव से निम्न विभाव की दिशा में होता है। जब एक बैटरी किसी चालक के सिरों से जोड़ी जाती है, तो बैटरी के टर्मिनल से जुड़े सिरों से प्रारंभ होकर चालक पर विपरीत चिन्ह का प्रिष्ठिय आवेश बनने लगता है। यह प्रिष्ठिय आवेश विद्युत शेत्र का निर्माण करते हैं। यह विद्युत शेत्र इलेक्टरौन के विद्युत शेत्र के विपरीत दिशा में गती करने का कारण होता है। संगटट के कारण इलेक्टरौन चालक में धीमी गती से प्रवाहित होते हैं और उनके ओसत वेग को ओम का नियम ओम के नियम के अनुसार, इसी चालकधातु का विभवानतर उसमें प्रवाहित विद्युधारा के अनुक्रमानुपाती होता है या वी बराबर आयार जहां अनुपातिक्ता थिरांक आरको चालकपदार्थ की प्रतिरोधक्ता कहते है प्रतिरोधक्ता का ऐसाई मातरक ओम होता है कोई भी विद्युत यंत्र जो विद्युत धारा के प्रवाहा का एक निश्चित मातरा में प्रतिरोध करे तो उसे प्रतिरोधक कहते है हम प्रतिरोध को इस चिन्ह द्वारा व्यक्त करते हैं हम कल्पना करते हैं कि आई लंबाई के एक तार में समरूप विद्युत शेत्र E और अनुप्रस्थ भाग का शेत्र फल A है तार के सिरो के बीच विभवांतर दिया है V बराबर E I लेकिन आई बराबर E बटे रो एल गुडण वी जहां रो पदार्थ की प्रतिरोधक्ता है उपरोक्त समीकरण में आई का मान रखे हमें प्रतिरोधक्ता का मान प्राप्त होता है जो की रो एल बटे A बराबर है हम यह निशकरश निकालते हैं कि किसी तार का प्रतिरोध उसकी लंबाई के समानुपाती और अनुप्रस्त काठशेत्र फल के व्युक्त क्रमानुपाती होता है इलेक्ट्रॉन का अपवाह और प्रतिरोधक्ता का उद्गम जब विद्युत शेत्र प्रयुक्त नहीं होता है तो इलेक्ट्रॉनों की याद्रचिक तापी अवेग किसी भी दिशा में नेट धारा नहीं उत्पन करते जब विद्युत शेत्र प्रयुक्त होता है तो प्रतियक इलेक्ट्रॉन विद्युत शेत्र की दिशा के विपरीत त्वरण महसूस करता है ए बराबर रिण E बटे M एक काल अंतराल डेल्टा टी विद्युत शेत्र के कारण इलेक्ट्रॉन के वेग में परिवर्तन ई त्वरण और काल अंतराल के गुड़न के बराबर होता है। यदि टाव संगहटटों के बीच औसत समय है, इलेक्ट्रॉन का औसत अपवाह वेग त्वरण और टाव के गुड़न के बराबर होता है। मात्रा टाव को विश्रान्ती काल कहते हैं। यह निकाय को संघटट द्वारा साम्य ताप की अवस्था में वापस आने में लगा समय की मात्रा के बराबर होता है। धारा धनत्व को निम्न प्रकार व्यक्त किया जाता है। जे बराबर रिण N E VD उप्रोक्त समी करण में VD का मान रखने पर हमें प्राप्त हुआ। जे बराबर N E वर्ग टाव बटे M गुणन E अतह पदार्थ की चालकता है। सिग्मा बराबर N E वर्ग टाव बटे M और पदार्थ की प्रति रोधकता है। रो बराबर M बटे N गुणन E वर्ग टाव। गतिशीलता किसी चालक पदार्थ में गतिशील आवेश वाहक की गतिशीलता प्रति विद्युत शेत्र अपवावेक के परिडाम के रूपे पर भाशित होता है। गतिशीलता म्यू बराबर VD बटे E जो की E टाव बटे M के बराबर होता है। और I में समानुपातिकता नहीं होती। विचलन निम्न प्रकार के होते हैं। V और I के बीच संबंद चिन्ह V पर निर्भर करता है। V के परिमान को स्थिर रख उसकी दिशा उलट देने पर उसी परिमान की धारा उत्पन नहीं करता जैसा की I विप्री दिशा में करता है। V आई के समानुपाति नहीं रह जाता। समान धारा V के लिए I के एक से अधिक मान होते हैं। इस तरह का व्यवहार करने वाला एक पदार्थ गैलियम आर्सनाइड है। विभिन्न पदार्थों की प्रतिरोधक्ता प्रतिरोधक्ता पदार्थों का ने सर्गिक गुण होता है। चालकों जैसे तामबा में निम्न प्रतिरोधक्ता होती है। अर्ध चालक पदार्थों जैसे जर्मेनियम में प्रतिरोधक्ता चालक और कुचालक के बीचकी होती है। विद्यत्रोधी जैसे रबर में उच्च प्रतिरोधक्ता होती है। वर्ण कोड की प्रतीरोधक की प्रतीरोधकता को दर्शाने के लिए वर्ण कोड की पद्धती का प्रयोग किया जाता है प्रतीरोधक के चारो तरफ उनके विशेश महत्ववाली रंगों की एक पट्टी बिछा दि जाती है आईए एक उदहरन ले दिये गए प्रतिरोधक के लिए पीला चार को व्यक्त करता है बैंगनी साथ को व्यक्त करता है लाल दस की घाद दो को व्यक्त करता है और सुनहरा पांच प्रतिशत को व्यक्त करता है उपरोक्त आकणों को एकत्रित करने पर दिये गए प्रतिरोध की कुल प्रतिरोधक्ता पाँच प्रतिशत सहतमान के साथ 47 गुडन 10 की घात 2 होगी प्रतिरोधक्ता की ताप पर निर्भरता किसी पदार्थ की प्रतिरोधक्ता ताप पर निर्भर करती है ताप और प्रतिरोधक्ता का अंतर संबंध निम्न प्रकार व्यक्त किया जाता है जहां रो और रो नौट क्रमशह, टी और टी नौट ताप पर प्रतिरोधक्ता हैं अल्फा को प्रतिरोधक्ता ताप गुडांग कहते हैं। धातुओं में ताप में वृद्धी के साथ ही प्रतिरोधक्ता में वृद्धी होती है और अल्फा का मान धनात्मक होता है। मिश्र धातु में प्रतीरोधक्ता बहुत अधिक होती है लेकिन ताप निर्भरता शीर होती है मिश्र धातु में पूर्ण शून्य ताप पर भी अवशेश प्रतीरोधकता होती है जबकि शुद्ध धातु में पूर्ण शून्य ताप पर उपेक्षणिय अतिनियून प्रतीरोधकता होती है अर्ध चालकों में ताप में व्रिद्धी होने पर प्रतिरोधक्ता कम होती है और अल्फा रिणात्मक होता है विद्युत उर्जा और शक्ती कल्पना कीजिए कि एक परिपत में धारा आई है और उसके दो सिरों A और B के बीच विभवान तर V है काल अंतराल Δ T में आवेश की एक मात्रा Δ Q बराबर I Δ T परिपत के बिंदू A से B बिंदू की ओर चलती है और विद्युत शेत्र द्वारा किया गया कारे है जिस दर से विद्युत उर्जा किसी परिपत के एक भाग में प्रवेश करती है, उसे विद्युत शक्ती निवेश कहते है शक्ती का SI मात्रक वो अठ होता है प्रतीरोधक में शयत शक्ती जब किसी प्रतीरोधक में विभवांतर वी उपस्थित हो, प्रतीरोधक के मुक्त इलेक्टरौन में विद्युत शेत्र द्वारा त्वरण उत्पन्न किया जाता है और उनमें गतिच उर्जा का संचार होता है ये इलेक्ट्रॉन प्रतिरोधक पदार्थ के परिमाणों से संगटट करने पर उन्हें अपनी गतिच उर्जा का एक अंश प्रदान करते है प्रतिरोधक में उर्जा का यह स्थानांतरण प्रतिरोधक के ताप में व्रिद्धी कर देता है प्रतिरोध में शक्ति निवेश निम्न प्रकार व्यक्त की जाती है प्रतिरोधकों का संयोजन दो या अधिक प्रतिरोधकों को किसी भी मात्रा के वान्षित मात्रा का तुल्य प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए एक दूसरे से एक निश्चित करम में संयोजित किया जा सकता है प्रतिरोधकों के संयोजन सा संतुल्य प्रतिरोध को एक ऐसा एकल प्रतिरोधक माना जाता है जो पूरे संयोजन के वोल्टेज और शेश परिपत की धारा आईड में परिवर्तित किये बगैर संयोजन को प्रतिस्थापित कर देता है प्रतिरोधकों के संयोजन के दो प्रकार हैं श्रेणी संयोजन और पार्श संयोजन श्रेणी में प्रतिरोध प्रतियक प्रतिरोधक में प्रवाहिद धारा ही संयोजन में प्रवेश करने वाली धारा होती है पूरी श्रेणी संयोजन का विभव पात सभी प्रतिरोधकों के विभव पातों के योग के बराबर होता है श्रेणी में प्रतिरोधकों की किसी भी संख्या के लिए सम्तुल्य प्रतिरोधक सभी प्रतिरोधकों के योग के बराबर होता है सम्तुल्य प्रतिरोध श्रेणी संयोजन के सबसे बड़े प्रतिरोध से बड़ा होता है पार्श्व प्रतिरोध प्रतियक प्रतिरोधक में विभव पात समान होता है संयोजन में प्रवेश करने वाली कुल धारा सभी प्रतिरोधकों की धारा के योग के बराबर होती है पार्श्व में प्रतिरोधकों की किसी भी संख्या के लिए सम्तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम सभी प्रतिरोधकों के व्युत्क्रमों के योग के बराबर होता है सम्तुल्य प्रतिरोध संयोजन की सबसे छोटे प्रतिरोध से छोटा होता है उदहरण आईए प्रतिरोधकों के संयोजन का एक उदहरण ले आक्रती में दिखाए गए प्रतिरोधक संजाल में A और B के पीच प्रतिरोध की गणना कीजिए आईए हल देखें A और B के मध्य प्रतिरोध RAB की गणना के लिए हम आक्रती में दिखाए गए एक संजाल का निर्माण करते हैं अब हम भुजा G E F H के प्रतिरोध की गणना करते हैं जो की 1 धन 1 धन 1 बराबर 3 ओम है यह भुजा G H के प्रतिरोध के पार्ष में है अतह जी और एच के मध्य प्रभावी प्रतिरोध 0.75 ओम है अतह ए और बीर के मध्य प्रभावी प्रतिरोध 2.75 ओम है अब आर एबी बराबर एक धन 0.75 धन एक बराबर 2.75 ओम है सेल किसी प्रतिरोधग में धारा के स्थाई प्रवाह के लिए संपूर्ण प्रतिरोधग में विभवांतर को बनाए रखता है जब धारा प्रवाहित होती रहती है तो सेल के रिणात्मक टर्मिनल पर धनात्मक आवेश एकत्रित होते रहते हैं जब तक ये रिणात्मक टर्मिनल के ये धनात्मक आवेश सेल के अंदर स्थित विद्युत अबघटय के माध्यम से धनात्मक टर्मिनल पर थानांतरित नहीं हो जाते तब तक दोनों टर्मिनलों के बीच विभवांतर को स्थिर रखना संभव नहीं है सेल के अंदर स्थित, विद्युत अपघटय के माध्यम से एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक आवेश के स्थानांतरण के लिए कारी करने की आवशकता है क्योंकि विद्युत अपघटनी विलियन आवेश की गती के खिलाफ प्रतिरोध उत्रपन करता है इसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते है EMF सेल के अंदर निम्न विभवाले टर्मिनल से उच्छ विभवाले टर्मिनल की तरफ आवेश की गती के लिए प्रति एकक आवेश में किये गए कारि को विद्युत वाहक बल EMF कहते है सेल का EMF होता है इ बराबर आई गुणे आर प्लस आर यहां आर वाहा प्रतिरोध है आर आंतरिक प्रतिरोध है आई परिपत में उपस्थिधारा है एक आदर्श सेल में शून्य आंतरिक प्रतिरोध होता है परिपत में प्रयुक्त वोल्टता सेल के EMF के बराबर होती है श्रेणी तथा पार्श्व क्रम में सेल श्रेणी सयोजन में सेल श्रेणी में सेल के सिरों को परस पर इस प्रकार जोड़ा जाता है कि प्रत्यक सेल से धारा प्रवाहित हो जब सेल श्रेणी क्रम में जोड़े जाते हैं तो बैटरी का EMF सभी सेलों के EMF के योग के बराबर होता है कुछ आंतरिक प्रतिरोध सभी सेलों के आंतरिक प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है प्रतियक सेल में वही धारा होती है जो पूरे श्रेणी क्रम में होती है यदि N समरूप सेल प्रतियक का E.M.F.E. और आंतरिक प्रतिरोध आर है एक श्रेणी में जोड़े गए हैं तो परिपत में प्रवाहिद धारा होगी पार्श्व क्रम में सेल सयोजन जब सेल के आवेश को विभिन सेलों में विभाजित किया जाता है तो इसे पार्श्व क्रम सेल सयोजन कहते हैं जब समरूप सेल पार्श्व क्रम में सयोजित होते हैं बैटरी का E.M.F. एकल सेल के E.M.F. के बराबर होता है कुछ आंतरिक प्रतिरोध का व्युत्क्रम सभी एकल सेलों के आंतरिक प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के योग के बराबर होता है वाहय परिपत की धारा सभी सेलों में समान रूप से विभाजित होती है यदि N समरूप सेल प्रत्येक का E.M.F.E और आंतरिक प्रतिरोध आर है एक पार्श्व क्रम में जोड़े गए हैं तो परिपत में प्रवाहिद धारा निम्न होगी किर्चाफ के नियम पहला नियम संधी नियम किसी संधी पर संधी से प्रवेश करने वाली विद्युद्धाराओं का योग इस संधी से निकलने वाली विद्युद्धाराओं के योग के बराबर होता है संधी में प्रवेश करने वाली या निकलने वाली विद्युधाराओं का बीजगनतिय योग शुन्य होता है दूसरा नियम पाश नियम प्रतिरोध को कथाप सेलों से समलित किसी बंदपाश के चारों और विभाउ में परिवर्तनों का बीजगनतिय योग शोन्य होता है वीट स्टोन सेतू वीट स्टोन सेतू एक यंत्र है जिसका प्रयोग अज्यात प्रतिरोध के मापन के लिए किया जा सकता है इसमें एक बैटरी, एक गैल्वनो मीटर तथा चार प्रतिरोधकों का नेटवर्क होता है धारा I संधी A से प्रवेश करती है जहां यह धारा I1 और I2 धारा में विभाजित हो जाती है गैल्वनो मीटर संधी C और D के मध्य सेतु का निर्माण करता है प्रतिरोधों का मान व्यवस्थित करके गैल्वनो मीटर में धारा का मान शून्य कर दिया जाता है जो शून्य विक्षेप द्वारा इंगित होता है इस थिती में सेतु को संतुलित कहते हैं संतुलन सेतु के लिए शर्थ है वीट स्टोन सेतू उस्थिती में सरवाधिक सम्वेदनशील होता है जब प्रतिरोध R1 और R2 के परिमान की कोटी समान हो मीटर सेतू मीटर सेतू वीट स्टोन सेतू की एक प्रायोगिक युक्ती है यह यंत्र एक मीटर लंबे एक समान अनुप्रस्थ काट शेत्र फल वाले तार से निर्मित होता है जिसे दो टर्मिनलों A और C के बीच एक लकड़ी की पट्टी पर एक समानांतर मीटर स्केल जो तार के किसी भी भाग की लंबाई माप सकती है ये साथ कस दिया जाता है प्रतिरोध बॉक्स R रिक्ती जीवन से जुड़ा होता है संतुलन की अवस्था में हम पाते हैं अज्यात प्रतिरोध की गड़ना के लिए हमें केवल संतुलन लंबाई ही की शुद्ध परिगड़ना करनी होती है विभव मापी विभव मापी का अनुप्रयोग दोसेलों या EMF के अन्य दोसरोतों के EMF की तुलना करने के लिए किया जाता है विभव मापी का प्रयोग सेल के आंतरिक प्रतिरोध के मापन, धारा मापन, धारा मापी ये वोल्ट मापी के अंश शोधन, प्रतिरोधों की तुलना करने और ताप व्यद्यूत EMF के मापन के लिए किया जाता है विभव मापी का सिध्धान्त एक बैटरी, एक धारा मापी, एक धारा नियंतरक और एक गामी कुंजी की सहायता से टर्मिनल B से जुड़ा हुआ है दिये गए सेल का धनात्मक टर्मिनल जिसकी आंतरिक प्रतिरोधकता ज्यात करनी है विभव मापी के टर्मिनल A से जुड़ा हुआ है और रिणात्मक टर्मिनल एक गैल्वनमीटर G और प्रतिरोध बॉक्स के माध्यम से सरपी संपर्क S से जुड़ा हुआ है सेल का आंतरिक प्रतिरोध निम्न है यहाँ L1 संतुलन लंबाई है जब K2 खुला है L2 संतुलन लंबाई है जब K1 खुला है क्या आप जानते हैं? जोर्ज साइमन ओम विद्युत धारा का विद्युत वाहक बल मापना चाहते थे उन्होंने पाया कि कुछ चालक अन्य से बहतर कार्य करते हैं और उन्होंने उनके अंतर का निर्धारन किया उन्होंने कुछ समय तक ओम के नियम की घोशना के लिए प्रतिक्षा की क्योंकि उनके मित्रों को उनका सिद्धान्त स्विकार नहीं था प्रतिरोध का मात्रक उन्ही के नाम पर रखा गया है तड़त वायु मंडल में विद्युत का प्रक्षेपण होता है तड़त विद्युत करीब 2,10,000 किलोमीटर प्रतिगंटा की दूरी तै कर सकती है किसी अन्य अव्यव जैसे कोई प्रकाश उत्सरजी डायोट के साथ श्रेणी क्रम में रखी प्रतिरोधक धारा को सुरक्षित मान तक घटा देता है बैटरी विस्फोट बैटरी के दुरुपयोग या खराबी के कारण होता है जैसे की रिचार्ज ना होने वाली बैटरी को रिचार्ज करना या बैटरी में शौट सर्किट हो जाना कार की बैटरीों में जब शौट सर्किट से अत्यधिक विद्युधारा उत्पन हो जाती है तो उनके विस्फोट की ज्यादा संभावना होती है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराए किसी प्रिष्ठी शेत्रफल से एक आंक समय में प्रवाहित होने वाले आवेश की दर को विद्धुधारा कहते है संगटट के कारण इलेक्ट्रॉन चालक में धीमी गती करते हैं और उनके ओसत वेख को समवाह वेख कहते हैं ओम का नियम बताता है कि किसी चालक पदार्थ का विभवांतर उससे प्रवाहित होने वाली धारा के अनुक्रमानुपाती होता है किसी चालक पदार्थ में गतिशील आवेश वाहक की गतिशील्ता प्रती एकांक विद्युतशेतर में अपवाह वेक का परिमार होती है प्रतिरोधकों के संयोजन से सम्तुल्य प्रतिरोध को एक ऐसा एकल प्रतिरोध माना जाता है जो पूरे संयोजन के वोल्टेज और शेश परिपत की धारा में परिवर्तित किये बगैर संयोजन को प्रतिस्थापित कर देता है सेल के अंदर निम्न विभव वाले टर्मिनल से उच विभव वाले टर्मिनल की तरफ आवेश की गती के लिए प्रती एकक आवेश में किये गए कारी को विद्युत वाहग बल कहते हैं किरचाफ का पहला नियम बताता है कि इसी संधी पर संधी से प्रवेश करने वाली विद्युत धाराओं का योग इस संधी से निकलने वाली विद्युत धाराओं के योग के बराबर होता है किरचाफ का दूसरा नियम बताता है कि प्रती रोधकों तथा सेलों से सम्मिलित किसी बंद पाश के चारों और विभव में परिवर्तनों का बीजगणतिय योग चून्य होता है